Everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel online education. आज है 9 सितंबर और वीडियो में बात करेंगे आज 9 सितंबर 2023 की महत्वपूर्ण एजुकेशनल अपडेट को लेकर। बात की जाएगी Himachal Pradesh UG result update पर। इसके अलावा Himachal Pradesh university BEd important update counselling schedule पर रहने वाला है। एसपीयू मंडी से 80 कॉलेज एचपीयू शिमला में किए गए शामिल। इसके अलावा एमबीबीएस और बीडीएस की अधिकतर सीटें भर गई है। इसके अलावा बात करेंगे हम एसपीयू के कौन कौन से इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन आए हैं। एसपीयू ने UG PG के लिए ये रिजल्ट जारी किए हैं। इसके अलावा बात करेंगे SPU HPU RC regular classes कब से होने वाली है। 10 कोर्स ऑनलाइन करवाएगा सीयू, डे बोर्डिंग स्कूल की साइट इंस्पेक्शन जल्द ही। तो इन सब अपडेट पर बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं पहले अपडेट को। सरदार पटेल यूनिवर्सिटी से अस्सी कॉलेज लेकर हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में शामिल कर दिए गए हैं और आधारभूत ढांचे की कमी के कारण बीच सरकार ने जारी की ये अधिसूचना। ये अधिसूचना जारी कर दी गई है। सरदार पटेल विश्वविद्यालय मंडी से संबंधित 80 डिग्री कॉलेज, बीबीए, बीसीए और संस्कृत कॉलेज वापस लेकर हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में शामिल कर दिए गए हैं और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी में आधारभूत ढांचे की कमी से जूझने का तर्क देकर सरकार ने इसकी अधिसूचना जारी की है। अब मंडी, लाहौल स्पीति और कुल्लू जिला के 46 कॉलेज ही सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के तहत आएंगे। तो अब मंडी जिले, लाहौल और कुल्लू के जो है कुल्लू के कॉलेज, ये कुछ कॉलेज है, बाकी आने वाले कॉलेज वो जो है शिमला में आएंगे और अन्य नौ कॉलेजों के <clears throat> अन्य नौ जिलों के 250 कॉलेज एचपीयू के अंडर आएंगे और इसकी नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा। तो स्टाफ की कमी के चलते पीजी परीक्षाएं भी नहीं ले पा रहा था सरदार पटेल यूनिवर्सिटी और इस वजह से ये जो है डायरेक्शन ली गई है। बात करते हैं सरदार पटेल यूनिवर्सिटी की नोटिफिकेशन पर। तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी ने चौथी मेरिट लिस्ट रिलीज़ की है MA history Sardar Patel university के लिए। इसके अलावा नोटिस आया है स्पॉट काउंसलिंग का admission MSc physics first year non subsidise seat Sardar Patel university में ये नॉन सब्सिडाइज सीट के लिए काउंसलिंग का एडमिशन नोटिफिकेशन आया है। नोटिफिकेशन आया है regarding third merit list of provisionally admitted candidate in MA history. इसके अलावा सरदार पटेल यूनिवर्सिटी ने रिजल्ट रिलीज़ किया है, result of revaluation lot five UG PG classes. Sardar Patel university के अंडर ग्रेजुएशन और पीजी क्लासेस का रिवैल्यूएशन का रिजल्ट अपलोड हो गया है। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है एक्सटेंड एमए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की डेट जो है चौदह तक बढ़ा दी गई है। अब बात करते हैं HPU Hostel List की। तो HPU Hostel List जो है 15 सितंबर तक आनी संभावित है। इसका कारण मैंने आपको पिछले कल भी बता दिया था कि यूनिवर्सिटी का जो ईआरपी सिस्टम है उसमें 110 से 120 छात्रों के फॉर्म शो नहीं हो रहे हैं, वहाँ पर वो छूट गए हैं। तो अब ये फॉर्म जो है शो होंगे उसके बाद, क्योंकि खामी आ गई है ईआरपी सिस्टम में, कंप्यूटर जनरेटेड सिस्टम में, तो उसके बाद हॉस्टल लिस्ट अलर्ट अलॉट होगी और 15 सितंबर तक इसकी आने की पूरी संभावना है और 3-4 दिनों में ये हॉस्टल लिस्ट आपको अलॉट कर दी जाएगी। तो आप सब विश्वास बनाए रखें, धैर्य बनाए रखें और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, वहाँ पर अपडेट मिल जाएगा। इसके अलावा बात करते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी धर्मशाला की। तो घर बैठे ही दे सकेंगे परीक्षा, 10 कोर्स ऑनलाइन करवाएगा सेंट्रल यूनिवर्सिटी, जिसमें विदेशी छात्र भी ले सकेंगे प्रवेश। तो इस ऑनलाइन पढ़ाई का लाभ दुनिया के छात्र भी उठा पाएंगे और ऑनलाइन प्रवेश ले सकेंगे। इस पहल से प्रदेश में बेरोजगारी की जो समस्या है उस पर राहत पाने के उद्देश्य से ये 10 कोर्स चलाए जा रहे हैं। इससे रेवेन्यू भी इंक्रीज होगा सेंट्रल यूनिवर्सिटी का। तो 5000 से 7000 छात्र ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी से हर साल, और शुरुआती दौर में 10 onlineCorse शुरू करने की कोशिश की गई है और छात्रों की वार्षिक परीक्षाएं भी इसमें ऑनलाइन ही होगी। ये जो कोर्स है इनमें कक्षाएं लगाने की जनवरी से आपको ये सुविधा मिलेगी, इनमें आपको कक्षाएं लगाने की ज़रूरत नहीं। इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डिजिटल मार्केटिंग सहित अन्य कोर्स शुरू किए जाएंगे और ये कोर्स जनवरी से आपको ये सुविधा मिलने वाली है। इसके अलावा बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट पर, डे बोर्डिंग स्कूल की साइट इंस्पेक्शन। तो शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने विशेष सचिव की अगुवाई में तय समिति चिन्हित स्थानों की देगी रिपोर्ट। अब तक कुल प्रस्तावित 18 साइटों से कुछ हो सकती है रद्द। मानसून सत्र के बाद सीएम को देंगे presentation day boarding school site inspection से संबंधित। इसके अलावा हिमाचल में राज्य सरकार के द्वारा जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है उसके तहत डे बोर्डिंग स्कूल जो स्थापित किए जा रहे हैं उनमें 18 चुनाव क्षेत्रों में ज़मीन का चयन हो चुका है। इसमें बिलासपुर विधानसभा का क्षेत्र घुमारवीं, हमीरपुर, नादौन, बड़सर, भोरंज, सुजानपुर, कांगड़ा में ज्वाली, जसपा, परागपुर, जयसिंह, पालमपुर, नगरोटा, बगवा, फतेहपुर, ज्वालामुखी और शाहपुर क्षेत्र है। वहीं किन्नौर में उर्नी, शिमला में, शिमला में जुब्बल, कोटखाई, ऊना में गगरेट, हरोली में Rajiv Gandhi day boarding school के निर्माण को प्रशासनिक स्वीकृति मिल चुकी है। इसके लिए प्रति स्कूल 1.5 करोड़ जारी भी कर दिया है। अब फील्ड रिपोर्ट आने तक इनको होल्ड में रखा गया है। तो साइट इंस्पेक्शन एक बार इनका करवाना बाकी है।
इसके अलावा बात करते हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी अपडेट पर, तो आठ तारीख को हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने शेड्यूल डाला है fee schedule BTech, CSC, IT, EEE और ईसीई और C third fifth seventh semester के लिए, तो आप फीस जमा करवाएं। इसके अलावा MCA non subsidise vacant seat list जो है अपडेट की गई है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के द्वारा पिछले कल। Sardar Patel university UG results की अगर बात करें तो first year result expected release date, ये मैं बार बार कह रहा हूँ, सितंबर पंद्रह के बाद आपको कभी भी रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। दूसरे हफ्ते में रिज़ल्ट कभी भी आ सकता है। जैसे ही रिज़ल्ट पर कोई अपडेट आता है मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर ले। इसके अलावा Himachal Pradesh university BA BSc first year result अभी कंपाइल हो रहा है। कंपाइल होते होते जो है सितंबर में आपको रिज़ल्ट मिलने की संभावना है, आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप H P U B Ed counselling की बात करें तो H P U B Ed counselling में देरी का सबसे बड़ा कारण जो है पहले रोस्टर का ना आना था, अब जो है मेरिट लिस्ट प्रिपेयर करने में टाइम लग रहा है। मेरिट लिस्ट प्रिपेयर करके साथ में कंप्यूटर पर ये सारी चीज़ें अपलोड होनी है, तो कंप्यूटर जो है ब्रांच से जो बैठक हुई थी उसमें ये डिसाइड किया गया था कि किस तरीके से इस प्रक्रिया को पूरा करना है। कंप्यूटर में फीड किए जा रहे हैं डेटा, जिससे टाइम लग रहा है। मेरिट के साथ काउंसलिंग लिस्ट जैसे ही आएगी तो साथ में पूरी counselling first round second round complete कर दिए जाएंगे। तो ये जल्द ही होगा और इसमें समय लगने की संभावना है, लेकिन इस दस से बीस तारीख के बीच में आपको श्योरली जो है मेरिट लिस्ट और काउंसलिंग अपडेट मिल जाएगा। रेगुलर क्लासेस की बात करते हैं, H P regional centre Dharamshala में जो क्लासेस है दस सितंबर के बाद लगने की संभावना है और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी में भी दस सितंबर के बाद लगने की संभावना है। जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है आपको ग्रुप में मिल जाएगा। यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।